म्यांमार से आतंकियों को भेजकर मणिपुर में हिंसा करवाई जा रही है। उसके बाद संजय सिंह की भी इस पर प्रतिक्रिया सामने आई। इन तमाम खबरों पर, इन तमाम अपडेट्स पर मणिपुर को लेकर के एक एक करके विस्तार पूर्वक आपको बताते हैं। सबसे पहले यहां पर बात होगी CBI की। जी हां, देख रहे हैं हम CBI एक्शन काफी तेज हो गया है जब से यहां पर केंद्रीय गृह मंत्रालय की तरफ से CBI को ये सात केस की जांच जो है वो सौंपी गई है। दरअसल मणिपुर महिलाओं को निर्वस्त्र घुमाने के मामले में CBI ने एफआईआर दर्ज कर अपनी जांच शुरू कर दी है। केंद्र सरकार ने इस घटना की जांच CBI से कराने की बात कही थी और साथ ही साथ NIA को भी जांच सौंपी गई है। आपको बता दें कि यह घटना चार मई की बताई जा रही है। घटना के दो महीने बाद एकदम मानसून सत्र से पहले 19 जुलाई को इस घटना का वीडियो वायरल कर दिया जाता है और इस मामले में अब तक जो है आठ आरोपियों को गिरफ्तार कर किया जा चुका है। कुछ जगह पर यह भी खबरें आ रही है कि दस को गिरफ्तार किया जा चुका है। ये वीडियो जिस आरोपी ने बनाया है पुलिस उसे भी गिरफ्तार कर चुकी है और अब इस मामले में CBI जो है मणिपुर पुलिस की अब तक की फाइंडिंग्स की भी जांच करेगी और सूत्रों के अनुसार जिस शख्स ने इस वीडियो को शूट किया है उसका मोबाइल फोन भी अब फॉरेंसिक जांच के लिए भेज दिया गया है। CBI ने डीओपीटी नोटिफिकेशन जारी होने के बाद इस एफआईआर को दर्ज किया है और मणिपुर में जो एफआईआर दर्ज की गई थी उसे अब CBI ने आधिकारिक तौर पर रजिस्टर्ड करके केस की जांच शुरू कर दी है। CBI ने आईपीसी की धारा एक सौ तिरपन ए, तीन सौ अट्ठानवे, चार सौ सत्ताईस, चार सौ छत्तीस, चार सौ अड़तालीस, तीन सौ दो, तीन सौ चौवन, तीन सौ चौसठ, तीन सौ छब्बीस, तीन सौ छिहत्तर, चौंतीस आईपीसी और पच्चीस एक सी ए के एक्ट के तहत जो है मामला दर्ज किया है। गौरतलब है कि CBI हिंसा वाले मामले की जांच पहले से ही कर रही थी। अब उस मामले में CBI ने कई लोगों को हिरासत में भी ले लिया है। अब बात करेंगे दूसरी बड़ी खबर की जिसने खलबली यहां पर मचा दी है। दरअसल मणिपुर में बीते लगातार तीन महीनों से यह हिंसा जो है जारी है। आए दिन राज्य के किसी ना किसी क्षेत्र में हत्या, आगजनी या फिर महिलाओं के साथ छेड़छाड़ और अत्याचार की खबरें सामने आती हैं। संसद में इस मामले को लेकर विपक्ष जो है वो पीएम मोदी के बयान की भी मांग कर रहा है और सरकार पर लगातार जो है दबाव भी बना रहा है। इसी बीच पूर्व सेना प्रमुख जनरल एम एम नरवणे का एक बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि मणिपुर हिंसा में विदेशी एजेंसियों का हाथ है और इसका हाथ होने से, यानी विदेशी एजेंसियों का हाथ होने से कोई भी इंकार नहीं कर सकता है। राज्य में जगह जगह जो विद्रोह के खबरें जो सामने आ रही हैं इसके पीछे चीनी समूहों का हाथ है। सेवानिवृत्त जनरल नरवणे ने कहा कि देश के सीमावर्ती राज्यों में इस तरह की अस्थिरता होना पूरे देश की सुरक्षा के लिए खतरा साबित हो सकता है। मणिपुर में हो रही हिंसा के पीछे चीनी समूह के हाथ होने की आशंका जताते हुए उन्होंने कहा कि पूरी हिंसा के पीछे विदेशी एजेंसियों की भागीदारी से इनकार नहीं किया जा सकता है। आगे उन्होंने कहा कि बल्कि मैं कहूंगा कि निश्चित रूप से इस हिंसा में चीन सीधे तौर पर शामिल है। इसके अलावा पूर्वोत्तर राज्यों में चल रही हिंसा में ड्रग तस्करी की भूमिका पर भी जनरल नरवणे ने चिंता जाहिर की। उन्होंने कहा कि राज्य में लंबे समय से ड्रग्स की तस्करी हो रही है, नशीली दवाओं की मात्रा पिछले कुछ वर्षों में तेजी से बढ़ी है। इसके अलावा अगर यहां बात की जाए तो आईएनडीआईए विपक्षी गठबंधन यानी कि Indian National Developmental Inclusive Alliance, उनके 21 सांसदों का एक प्रतिनिधिमंडल शनिवार यानी कि आज 29 जुलाई को मणिपुर पहुंचता है। इसके बाद सांसदों का दल जो है वो चूरा चांदपुर पहुंचता है। यहां उन्होंने रिलीफ कैंप में हिंसा पीड़ितों से मुलाकात की। ये सांसद कल यानी कि 30 जुलाई तक यहां पर रहेंगे और जमीनी स्थिति का आकलन करने की भी बात की जा रही है। इसी दौरान राज्य में तीन महीनों से जारी हिंसा और यहां के लोगों की समस्याओं के समाधान को लेकर सरकार और संसद को अपनी राय भी देंगे। इसी बीच अगर यहां बात की जाए तो ये राय देने की जो बात सामने आ रही है, सवाल यहां ये उठ रहा है, मणिपुर की घटना पर तो तेवर दिख रहे हैं विपक्ष के, राजस्थान, बिहार, बंगाल, छत्तीसगढ़, वहां की घटनाओं पर चुप्पी क्यों साधे हुए हैं? हम बार बार यही चीज बोल रहे हैं, मणिपुर में जो हुआ एकदम गलत हुआ, दोषियों को सजा मिलनी चाहिए, लेकिन बाकी राज्यों की बात क्यों नहीं उठा रहा विपक्ष? वहीं उधर मणिपुर की राजधानी इंफाल में मैतेई समाज की महिलाओं ने प्रदर्शन किया। उन्होंने जो है शांति की अपील की और कहा कि कुकी समुदाय के लिए प्रशासन जो है अलग से कोई नियम ना बनाए। इस बीच राज्यपाल अनुसुईया उइके रिलीफ कैंप में जाकर जो है हिंसा पीड़ितों से मिली और यहां पर उन्होंने एक महिला को गले लगाकर ढांढस भी बंधाया। बहरहाल इसी बीच अगर बात की जाए तो केंद्रीय मंत्री रामदास अठावले ने मणिपुर में हो रही हिंसा में आतंकवादियों का हाथ होने का संदेह जताया। उन्होंने कहा कि म्यांमार से मणिपुर में घुसपैठ कर ऐसी स्थिति उत्पन्न करवाई जा रही है। राज्य हो या फिर केंद्र सरकार लगातार इस घटना पर नजर बनाए हुए है। उन्होंने कहा कि मणिपुर हाई कोर्ट के फैसले के बाद से जो हिंसा भड़की हुई है, लगातार दो महीने से ज्यादा समय हो गया है, लेकिन हम लोग दोनों ही समाज से अपील कर रहे हैं कि वो एक बार बैठकर आपसी सहमति से हल निकालें। सरकार दोनों ही समुदायों के साथ खड़ी है, ये कहा रामदास अठावले ने। अब संजय सिंह की जो इस पर प्रतिक्रिया आ रही है, संजय सिंह कह रहे हैं कि अब तो सदन में आओ मोदी जी, आपके मंत्री भी कह रहे हैं कि देश में विदेशी आतंकी जो है घुसाए हैं, वो भारत में हिंसा कर रहे हैं, जागो चौकीदार जागो।
ये हैशटैग चला रहे हैं वो संजय सिंह। लेकिन इसी बीच संजय सिंह शायद एक तरफा ही खबर देखते हैं, क्योंकि मणिपुर सरकार ने अवैध रूप से म्यांमार से आए अप्रवासियों का बायोमेट्रिक डेटा इकट्ठा करने का आदेश दे दिया है। गृह विभाग की तरफ से जारी विशेष आदेश में यह कहा गया है कि सभी एसपी सितंबर तक अवैध अप्रवासियों का बायोमेट्रिक डेटा कैप्चर करने का काम पूरा करें। लेकिन शायद संजय सिंह को यह नहीं दिखेगा। बाकी राज्यों में जो चीजें हो रही हैं, राजस्थान हो, बिहार हो, बंगाल हो, वो उनको नहीं दिखाई देगा। बार बार वो जिक्र कर रहे हैं कि देश का एक हिस्सा जल रहा है, एक हिस्सा जल रहा है, लेकिन ये कौन बताएगा संजय सिंह जी जो राजस्थान में हो रहा है, वहां पर जो घटनाएं हो रही है, जो बिहार में हो रहा है, जो बंगाल में हो रहा है, उस पर कब मुंह खोलेंगे आप? हम बार बार बोल रहे हैं मणिपुर की घटना को कोई डिफेंड नहीं कर रहा, बिल्कुल गलत है। जो भी यहां पर गुनहगार हैं उनको सख्त से सख्त सजा हो कि कोई भी ऐसा गुनाह सोचने से पहले सौ बार कांपे। लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि आप राजस्थान पर चुप्पी साथ बैठ जाएंगे, बाकी राज्यों के लिए कुछ नहीं बोलेंगे। और अभी ये जो बात चल रही है, जो रामदास अठावले के बयान पर प्रतिक्रिया दी गई है संजय सिंह की तरफ से, याद कीजिए जब सीएए लाया गया सरकार की तरफ से, तब यही तमाम विपक्षी नेता थे, छाती पीट पीट कर रो रहे थे, क्यों सीएए, क्यों इनको भगाया जाएगा, क्यों ऐसे किया जा रहा है, भेदभाव किया जा रहा है एक विशेष समुदाय के साथ। यही तमाम विपक्षी नेता आकर के तब रोना रोते थे और पूरे देश ने देखा है सीएए हिंसा में क्या-क्या किया गया, किस प्रकार से पूरे देश में शाहीन बाग से लेकर के पश्चिम बंगाल में क्या-क्या जो है यहां पर घटनाएं सामने आई थी। लेकिन अब आज यहां पर देखिए उन्हीं चीजों को दोहरा रहे हैं। बहरहाल अब ये जो पूरा मामला चल रहा है मणिपुर में, जैसे हमने आपको बताया पूर्व सेना प्रमुख ने इस पर क्या कहा, इसी बीच CBI की जो कार्रवाई है वो तेज हो गई है और विपक्षी नेता वहां पहुंचे हैं। लेकिन क्या ये विपक्षी नेता जो हैं बंगाल, बिहार, राजस्थान भी जाएंगे, ये भी बड़ा सवाल उठ रहा है। इस पूरे मामले पर आपकी जो भी प्रतिक्रिया आप जरूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें। उससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहे HDV News के साथ। धन्यवाद।